हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ cucumber यानी कि खीरे का फेस पैक। तो एक हमने ये खीरा लिया है, ये 5 रुपए का एक खीरा है। ये बहुत ही सस्ता फेस पैक बनके तैयार होगा। तो इसे हम ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। ये मोटी साइड से हम ग्रेट करेंगे। खीरे को हमने इस तरह से ग्रेट कर लिया है, इसके बीज को हमने ग्रेट नहीं किया है। तो इसको हम थाली में पतला पतला फैला देंगे इस तरह से, जिससे ये हमारा जल्दी से खीरा सूख जाए। आप चाहें तो इसे पंखे की हवा में भी सुखा सकते हैं। इसे हम सुखाएंगे धूप में। धूप में सुखाने से पहले इसे हम किसी कपड़े से कवर करके फिर सुखाएंगे। इसे डायरेक्ट सनलाइट में हम नहीं रखेंगे, नहीं तो इसके जो भी गुण हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। इस तरह से कपड़े से कवर करके हम इससे हमारा ये गंदा भी नहीं होगा, इसमें धूल मिट्टी भी नहीं जाएगी और ये अच्छे से सूख जाएगा। पंखे में थोड़ा टाइम लग सकता है, धूप में जल्दी सूख जाएगा। खीरे को सुखाने के बाद हम आपको आगे का प्रोसेस दिखाएंगे। ग्रेट किया हुआ खीरा हमने देखिए सुखा लिया है, इसकी आप आवाज़ सुन सकते हैं। ये अच्छे से क्रिस्प हो चुका है। जब आप इसको सुखाएं तब थोड़ी थोड़ी देर में इसको आप इस तरह से थाली से छुड़ाते रहें, जिससे ये थाली में चिपके नहीं सूखने के बाद। अगर ये थाली में सूख गया तो फिर आप छुड़ा नहीं पाएंगे। तो इसे आप थोड़ी थोड़ी देर में इसको इस तरह से चलाते रहें, जिससे ये आसानी से छूट जाए, थाली में चिपके नहीं। तो इसे अब हम बारीक पाउडर बना लेते हैं इसका। इसमें हम डालेंगे 4 चम्मच मुल्तानी मिट्टी। इसे आप 1 साल के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं, एयर टाइट कंटेनर में भर के। तो इसे अब हम पीस के आपको दिखाते हैं इसका पाउडर बना के। खीरे का फेस पैक हमारा बनके तैयार हो गया है। ये देखिए, इसे हम एयर टाइट कंटेनर में भर के रख लेंगे किसी डिब्बी में। इसे आप 1 साल तक यूज़ कर सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा। जब आप यूज़ करें तो इस बात का ध्यान रखें चम्मच सूखा होना चाहिए।
खीरे का फेस पैक बनके तैयार हो गया है। ये काफ़ी सस्ता और ये 10 रुपये के अंदर ही हमारा फेस पैक बनके तैयार हुआ है। इसे आप एक साल तक स्टोर करके रख सकते हैं। जब आप इसे निकालें तो सूखा चम्मच होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। और आप इसे यूज़ करें। यूज़ करने के बाद हमें बताएं कि इसमें और मार्केट के जो फेस पैक है उसमें क्या फ़र्क है। कमेंट करके आप हमें ये ज़रूर बताएं। आप भी बनाएं घर पे फेस पैक, अच्छा और सस्ता। आपको मालूम है इसमें आपने खीरा डाला है, क्या मार्केट के जो फेस पैक होते हैं क्या उसमें गारंटी होती है कि उसमें हाँ कुछ पड़ा है? जैसे अगर खीरे का है तो खीरा पड़ा है या गुलाब का है तो उसमें गुलाब पड़ा है, ऐसी क्या गारंटी होती है? और ये आपने खुद बनाया है, आप खुद बनाएंगे तो आपको मालूम होगा कि हाँ आपने इसमें खीरा डाला है। तो ये खीरे का फेस पैक है, ये ज़्यादा ही आपको अच्छा रिज़ल्ट देगा जब आप मार्केट के जो फेस पैक होगा उसे लगाएंगे, लगाते आए हैं अभी तक, और अब आगे आप इसको जब लगाएंगे तब आपको पता होगा कि कितना सस्ता और कितना अच्छा ये फेस पैक आपने घर में बनाया है। इसे आप एक साल के लिए भी रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसी तरह के हम और भी फेस पैक बनाते रहेंगे, जैसे गुलाब का, नीम का, और भी इसी तरह के कई फेस पैक बना के बनाएंगे जो आपके चेहरे को खूबसूरत बनाते रहेंगे, आपकी सुंदरता को बढ़ाते रहेंगे। इस तरह के हम आप और भी वीडियो बनाएंगे। आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।